पहले पार्टी टूटी, फिर परिवार टूटा, पार्टी दफ्तर भी छीना, सांसद भी चले गए, बचा कुछ नहीं। उसके बाद ये कहा गया कि अब राजनीतिक रूप से बर्बाद हो गए, लेकिन संघर्ष जारी रहा। नाम Chirag पासवान। संघर्षों पर चलते रहे और चलते चलते एक समय ऐसा भी आया कि 2020 का चुनाव अपने दम पर लड़ा और उसके बाद क्या हुआ, नतीजे ऐसे आए कि जमानत भी नहीं बचा पाए, लेकिन फिर भी हार नहीं माना, संघर्ष करते रहे। संघर्ष का नतीजा ये हुआ कि चार साल के बाद जब लोकसभा चुनाव आया तो नरेंद्र मोदी के बगल का स्थान प्राप्त हुआ और उसके बाद जो व्यक्ति को नरेंद्र मोदी ज्यादा मानते थे उसे शांत कर दिया गया। उनका नाम Pashupati Paras, यानी कि Chirag पासवान को जिनको ये कहा गया कि पार्टी अब टूट चुकी है, परिवार टूट चुका है, Bihar में पार्टी दफ्तर तक नहीं है, वो ये व्यक्ति क्या राजनीति करेगा। और वो उस व्यक्ति ने ये दिखाया 2024 के चुनाव में कि सब्र का फल वाकई में मीठा होता है। आपको सिर्फ सब्र करना पड़ेगा और सब्र इस तरीके से कि समझना पड़ेगा चीजों को। और Chirag पासवान के एक इशारे पर Pashupati Paras के सभी सांसदों को शांत कर दिया गया, यहां तक कि उनके पार्टी को टिकट तक नहीं दिया गया, यहां तक कि यह भी कह दिया गया कि आप इस बार चुनाव ना लड़े, और Pashupati Paras चुनाव भी नहीं लड़े। Chirag पासवान जिनको कहा गया कि पूरी तरीके से बर्बाद हो गए हैं, उनको पांच टिकट दिया गया और Chirag पासवान ने ये दिखाया कि पांचों टिकट हमें मिला और पांचों पर हमने अपने उम्मीदवार को जिता दिया। उम्मीदवार जीत कर आए, केंद्र में जगह मिली, मंत्रालय मिला, वही मंत्रालय जो कभी स्वर्गीय रामविलास पासवान ने संभाला था, वही मंत्रालय जो कभी Pashupati Paras संभालते थे, उसी मंत्रालय को अब Chirag पासवान संभाल रहे हैं। और अब खबर ये चल रही है कि जिस पार्टी दफ्तर पर Pashupati Paras का कब्जा था, वो भी पार्टी दफ्तर अब Pashupati Paras के हाथों से छिनने वाली है। खबर वाकई में इस तरीके से डरा रही है Pashupati Paras को कि अब मेरे पास कुछ नहीं बचा, जो कल तक Chirag थे आज हम हो गए हैं। Chirag पासवान के पास कल तक मात्र एक सांसद था, न पार्टी दफ्तर थी, ना विधायक था, ना कुछ था। आज Chirag पासवान के पास पांच सांसद है, Pashupati Paras के पास एक भी सांसद नहीं, पार्टी के पास मात्र एक एमएलसी बच्चा है।
कुछ नहीं है। अब पार्टी दफ्तर भी हाथ से जाने वाला है। इसको लेकर कई तरह की खबरें जो हैं वो चल रही हैं, कई तरह की बातें जो हैं वो सामने आ रही हैं, लेकिन वाकई में मामला पूरा क्या है ये भी समझने वाली बात है। क्या वाकई में पार्टी दफ्तर जो है वो खाली हो जाएगा? Chirag पासवान को पार्टी दफ्तर मिल जाएगा? ये भी एक बड़ा सवाल है। क्या होगा क्या नहीं होगा कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन जिस तरीके से माहौल बना है उस माहौल में यह बताया जा रहा है कि Chirag पासवान की जीत हुई है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.